नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ मैं आपका let's make learning English easy channel पे। सो, आज हम सीखेंगे 250 plus daily use English sentences with Hindi meaning. So let's start without any further ado. पहला sentence है, अपने कपड़े बदल लो। Change your clothes. अपने कपड़े बदल लो। Change your clothes. अगर यहाँ हम किसी पर्टिकुलर आदमी को बोलेंगे, फॉर एग्जांपल रमेश, रमेश अपने कपड़े बदल लो, तो फिर हम इसे बोलेंगे Ramesh change your clothes. Ramesh change your clothes. तमीज़ से बात करो। Talk with manners. तमीज़ से बात करो। Talk with manners. आप मेरे साथ दोहराइए। उसे मेरे पास भेजो। Send him to me. उसे मेरे पास भेजो। Send him to me. Now it's your turn to repeat. मुझे एक मौका दो। Give me a chance. मुझे एक मौका दो। Give me a chance. मेरा यकीन करो। Believe me. मेरा यकीन करो। Believe me. जब कोई आपके बात पे विश्वास नहीं कर रहा होता है और तब आप ये sentence बोल सकते हैं, बिलीव मी। सिंपली आप कह सकते हैं बिलीव मी। मेरा यकीन करो, बिलीव मी। मुझे वापस कॉल करो। Call me back. मुझे वापस कॉल करो। Call me back. आप किसी से बात कर रहे हो, उस वक्त आप थोड़े बिज़ी हो, तो आप कह सकते हो कॉल मी बैक। मेरी मदद करो। Help me. मेरी मदद करो। Help me. मेरा यह मतलब नहीं था। I don't mean that. मेरा यह मतलब नहीं था। I don't mean that. जितना मुमकिन हो। As well as possible. जितना मुमकिन हो। As well as possible. कोई अंदाज़ा नहीं। No idea. कोई अंदाज़ा नहीं। No idea. हिम्मत मत हारो। Just don't give up. हिम्मत मत हारो। Just don't give up.
मुझे समझ नहीं आता। I don't understand. मुझे समझ नहीं आता। I don't understand. Now it's your turn to repeat after me. अपना काम ध्यान से करो। Do your work carefully. अपना काम ध्यान से करो। Do your work carefully. ये sentence आप तब यूज़ कर सकते हो जब कोई अपना काम ध्यान से नहीं कर रहा हो, इधर उधर उसका ध्यान भटक रहा हो। आप सिंपली कह सकते हैं do your work carefully. बड़ों का आदर करें। Respect your elders. बड़ों का आदर करें। Respect your elders. मेरे साथ दोहराएं, रिस्पेक्ट योर एल्डर्स। मुझे गुस्सा मत दिलाओ। Don't make me angry. मुझे गुस्सा मत दिलाओ। Don't make me angry. मेरे साथ दोहराइए, Don't make me angry. Don't make me angry. तैयार हो जाओ। Get ready. तैयार हो जाओ। Get ready. मेरे साथ दोहराइए, Get ready. शर्ट उतार लो। Take off the shirt. Shirt उतार लो। Take off the shirt. मेरे साथ दोहराइए, Take off the shirt. Take off the shirt. दिल पे मत लो। Don't take it to heart. दिल पे मत लो। Don't take it to heart. मेरे साथ दोहराइए, Don't take it to heart. Don't take it to heart. आप अपना काम करें। You do your work. आप अपना काम करें। You do your work. मेरे साथ दोहराइए, You do your work. अच्छे दिन आएंगे। Better days will come. अच्छे दिन आएंगे। Better days will come. मेरे साथ दोहराइए, Better days will come. मन लगाकर काम करो। Work wholeheartedly or you can say work hard. Work wholeheartedly or you can simply say work hard. संभल कर चलना। Walk carefully. संभल कर चलना। Walk carefully. मेरे साथ दोहराइए, Walk carefully. Walk carefully.
बाद में आ जाना। Come later. बाद में आ जाना। Come later. मेरे साथ दोहराइए। Come later. Come later. मुझे एक कप चाय देना। Give me a cup of tea. मुझे एक कप चाय देना। Give me a cup of tea. मेरे साथ दोहराइए। Give me a cup of tea. Give me a cup of tea. आप चाय लेंगे या coffee? Would you have tea or coffee? आप चाय लेंगे या coffee? Would you have tea or coffee? मेरे साथ दोहराइए। Would you have tea or coffee? Would you have tea or coffee? Got it. समझ गया। Got it. समझ गया। मेरे साथ दोहराइए। Got it. Got it. Got it. Got it. Hello, कौन है? Hello, who is this? Hello, कौन है? Hello, who is this? मेरे साथ दोहराइए। Hello, who is this? I will try. मैं कोशिश करूँगा। I will try. मैं कोशिश करूँगा। मेरे साथ दोहराइए। I will try. I will try. Let him in. उसे अंदर भेजो। Let him in. उसे अंदर भेजो। मेरे साथ दोहराइए। Let him in. Let me out. मुझे बाहर निकालो। Let me out. मुझे बाहर निकालो। मेरे साथ दोहराइए। Let me out. I know how to swim. मुझे तैरना आता है। I know how to swim. मुझे तैरना आता है। मेरे साथ दोहराइए। मुझे तैरना आता है। आशा करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल भी होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और हाँ, ये सारे सेंटेंसेस जो कि इस वीडियो में यूज़ किए गए हैं वो डेली यूज़ के हैं और आप अगर इन सेंटेंसेस का प्रैक्टिस डेली बेसिस पे करें तो आप english आसानी से सीख सकते हैं। ये सारे सेंटेंसेस या तो आप अपने घर वालों के साथ प्रैक्टिस कर सकते हैं या अपने फ्रेंड्स, या कभी आप बाहर जाएं तो आप ये सारे सेंटेंसेस यूज़ कर सकते हैं। इन केस आपको अगर english बोलने में झिझक हो रही हो या कभी-कभार होता है कि परिवार के साथ हम तो हिंदी में बात करते हैं या अपने कोई मदर टंग में बात करते हैं और अचानक से english में बात करना थोड़ा झिझक सा लगता है, तो उस केस में आप खुद मिरर के सामने खड़े हो जाइए और आप खुद से खुद बात कीजिए। आपका बेस्ट फ्रेंड आपसे बढ़कर कोई और हो नहीं सकता। और जब आप कंटिन्यूस खुद को देख के बात करेंगे तो एक पॉइंट में आपका झिझक भी ख़त्म हो जाएगा और आप खुद में बहुत सारा अंतर देखेंगे, बहुत सारा आप अपने में इम्प्रूवमेंट देखेंगे। बस एक इम्पॉर्टेंट सा नोट है कि आपको प्रैक्टिस करनी है, आपको कंटिन्यूस प्रैक्टिस करनी है। मेरी वीडियो की एक यूएसपी आपको एक ये ज़रूर मिलेगी कि प्रोनाउंसिएशन आपको बहुत अच्छा मिलेगा। सिर्फ english सीखना ही नहीं है, हमें सही english सीखना है, सही उच्चारण के साथ सीख-, सीखना है, हमारे बोलने का तरीका सही होना चाहिए। मैं english की टीचर हूँ और मैं पोस्ट ग्रेजुएट हूँ, गोल्ड मेडलिस्ट, और यहाँ तक कि मैंने बैचलर इन एजुकेशन भी english में किया है। मैंने रिसर्च भी किया है english में अपने पीजी में, लिंग्विस्टिक में। तो मैं आपको सही तरीका बता सकती हूँ किस तरह से आपको सही तरीके से english का उच्चारण करना है, किस एक्सेंट में करना है, ये सारी चीज़ें मैं आपको अपने वीडियो में बता सकती हूँ। क्योंकि english तो आप सीख जाते हैं, लेकिन सही उच्चारण करना बहुत ज़रूरी होता है। सही प्रोनाउंसिएशन करना, सही तरीके से english बोलना, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। तो आप मेरे वीडियो में ना तो सिर्फ english सीखेंगे, साथ ही में english को किस तरह से सही तरीके से बोलना चाहिए वो भी सीखेंगे। आशा करती हूँ ये सारी चीज़ें आपके लिए हेल्पफुल होगी। Thanks for watching.